हेलो दोस्तों, आप सब लोगों का स्वागत है safety mitr चैनल पे। बहुत से लोगों ने रिक्वेस्ट किया English का एक्सप्लेनेशन तो अच्छा था hazard and risk का, लेकिन अगर हिंदी में होता तो और भी बेटर होता, इसलिए मैं आप लोगों के बीच ये video हिंदी में लेकर आया हूँ। वीडियो सब्सक्राइब और शेयर अभी ना करें, जी हाँ अभी ना करें। अगर वीडियो देखने के बाद लगे कि वीडियो आपके काम की है तभी सब्सक्राइब भी करें और शेयर भी करें, और कुछ डाउट और क्वेरी हो तो कमेंट भी करें। तो दोस्तों चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ बिना टाइम वेस्ट किए, hazard and risk. जी हाँ, मैंने, मैं वर्ड यूज़ करूँगा hazard and risk ही हिंदी में भी, क्योंकि अगर आप गूगल में ट्रांसलेट करेंगे तो hazard और रिस्क दोनों का मतलब एक ही है, जोखिम। इसलिए मैं रिस्क नहीं लूँगा, जोखिम वर्ड यूज़ करके। तो दोस्तों सबसे पहले देखेंगे hazard और रिस्क का definition. A physical situation with a potential for human injury or damage to the property or environment or some combination of this. अब ये definition देखते हैं, बहुत सारे दोस्तों का मन में ये सवाल होगा कि यार हम लोग ने तो सिंपल वाला definition पढ़ा है, तो I think आप इस definition की बात कर रहे हैं। Anything which has a potential to cause harm is called hazard, यानी किसी भी चीज़ से नुकसान पहुंचता हो उसे hazard कहते हैं। जी हाँ, बिल्कुल ठीक कहा, आपकी बात से हंड्रेड परसेंट एग्री हूँ। अगर आप सेफ्टी प्रोफेशनल नहीं हैं तो, या किसी और फील्ड से हैं तो, क्योंकि उस definition के हिसाब से फ़िलहाल आप वीडियो देख रहे हैं, लेकिन बुरा मत मानिए आप भी एक hazard हैं, क्योंकि आपके अंदर पोटेंशियल है, क्षमता है दूसरों को नुकसान पहुंचाने की। लेकिन safety point of view और जो definition मैं आपको समझाने जा रहा हूँ उसके हिसाब से आप hazard नहीं हो, क्योंकि आपके अंदर क्षमता तो है नुकसान पहुंचाने की, पोटेंशियल तो है, लेकिन सिचुएशन नहीं है। हाँ, अगर सिचुएशन यहाँ पे गुस्से का होता, पागल का होता, बावला का होता, दीवाना का होता, साइको होता, तो कह सकते हैं कि भाई एक्स वाई जेड बंदा hazard है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को मेरे कहने का मतलब समझ गए होंगे। इसलिए हम hazard के definition को और भी आसान करते हैं दो, दो पार्ट में डिवाइड करके। तो फर्स्ट पार्ट क्या होगा, फिजिकल सिचुएशन, और सेकंड पार्ट क्या होगा, पोटेंशियल। तो ये दो वर्ड को माइंड में रखें जब भी hazard को समझना हो। तो चलो दोस्तों अपना definition को हम समझते हैं example के थ्रू। तो हमारा फर्स्ट, अ, हमारा example क्या है यहाँ पे, क्रेन है। तो बताइए क्रेन में क्या-क्या पोटेंशियल या क्या-क्या क्षमता हो सकता है नुकसान पहुंचाने के एतबार से। बूम गिर सकता है, मटेरियल हिट हो सकता है, बूम, अ, लिफ्टिंग के टाइम सामान गिर सकता है, या टिप ओवर हो सकता है, या कि ओवरलोड ज़्यादा हो तो आगे की तरफ गिर सकता है। अगर आपको याद होगा तो मैंने कहा था दो वर्ड याद रखना। जी हाँ, कौन सा, पोटेंशियल। तो पोटेंशियल यहाँ पे हो गया। सिचुएशन क्या कहता है, सिचुएशन कहता है यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं, मौका मिले तो ऑपरेटर केबिन में सो जाए, ऐसा सिचुएशन है। लेकिन फिर कब ये hazard होगा, हाँ जब यहाँ पे लिफ्टिंग होगा तब कह सकते हैं कि ये पोटेंशियल वैलिड है अभी hazard के एतबार से। तो हम कह सकते हैं ये physical hazard, sorry physical situation के हिसाब से लिफ्टिंग hazard है, और पोटेंशियल के हिसाब से ये क्रेन hazard है।
तो दोस्तों अब हम लोग अपना दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे जो है रिस्क। तो भाई लोग रिस्क में थोड़ा फंडा है क्योंकि रिस्क में बहुत सारे डेफिनेशन है जो हमें कंफ्यूज करते हैं, जैसे बिजनेस वाला रिस्क, फाइनेंस वाला रिस्क, इंश्योरेंस कंपनी वाला रिस्क, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो आइए देखते हैं सेफ्टी वाला रिस्क डेफिनेशन क्या कहता है। आहा, तो सेफ्टी में भी दो डेफिनेशन है। मैंने पहले आपको कहा था कि रिस्क का डेफिनेशन थोड़ा कंफ्यूजिंग है, तो अब हमारे पास दो डेफिनेशन है जो दोनों इंपॉर्टेंट है safety point of view से, लेकिन उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि कौन सा डेफिनेशन पहले समझा जाए ताकि रिस्क को समझना रिस्की ना हो। बताइए बताइए कौन सा, थोड़ा सा हिंट देता हूँ। ये ग्रेजुएट लेवल का वाला है और ये टेन प्लस टू वाला है। आप कौन सा देखेंगे? यस जी हाँ, हम लोग पहले टेन प्लस टू वाले लेवल वाला देखेंगे, क्योंकि ये जो रिस्क यूज़ करते हैं, कब यूज़ करते हैं ये डेफिनेशन, ये, ये टर्म जब रिस्क असेसमेंट करना हो तभी। तो आइए हम देखते हैं रिस्क। तो रिस्क का डेफिनेशन समझने के लिए पहले hazard का होना ज़रूरी है, क्योंकि hazard होगा तभी रिस्क होगा। तो यहाँ पे क्या hazard है? क्रेन hazard, लिफ्टिंग hazard कह सकते हैं। अब देखते हैं definition क्या कहता है। तो definition कहता है risk is a possibility, chances, संभावना ऑफ ए हार्मफुल इवेंट, मतलब नुकसान पहुंचाने वाली घटना। तो क्या क्या घटना हम लोग देखे थे उस टाइम? बूम गिर सकता है, मटेरियल गिर सकता है, एंड सो ऑन एक्सेट्रा। तो घटना हो सकता है, मतलब नुकसान वाली घटना हो सकता है, संभावना हो घटना होने की, किस चीज़ से? तो क्रेन hazard से। लेकिन कब और वो कौन, आ, कब हो सकता है? जब बंदा हैंगिंग लोड के नीचे काम कर रहा हो, तो ये रिस्क हो गया। ऑपरेटर ने कभी इस कैपेसिटी, इस मॉडल की क्रेन नहीं कराया हो, ये रिस्क हो गया। लोड चार्ज से ज़्यादा लिफ्ट कर रहा है, ये रिस्क हो गया। रिस्क का मतलब हो सकता है कि पहले ही बार ऐसा रिस्क वाला काम करे जो नुकसान हो जाए या ज़िंदगी भर करता रहे, कोई बात नहीं। जैसे ये इनकम्पिटेंट, अयोग्य ऑपरेटर है, लिफ्टिंग सही भी कर सकता है, ख़राब भी कर सकता है, यहाँ पे लोड गिर भी सकता है, जान भी जा सकती है, कुछ भी नहीं हो सकता है। ये लिफ्ट, ये लोड गिर भी सकता है, नहीं भी गिर सकता है, तो हो भी सकता है या ना भी हो सकता है, दैट इज रिस्क। तो अपनी सिंपल भाषा में अगर डिफाइन करूँ या बोले तो रिस्क का मतलब है बच गए तो कलाकार या फंस गए तो लाइफ बेकार, यही रिस्क है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को hazard और रिस्क का डिफरेंशिएशन तो पहले से ही आता होगा, लेकिन अब कंफ्यूजन नहीं होगा। एक झलक हम लोग रिस्क का डिफ्रेंशिएट देखते हैं, अंतर देखते हैं एक साथ।
तो पहले हजार्ड, फिर रिस्क, फिर नॉर्मल कंडीशन। तो सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, नॉर्मल कंडीशन, कि मैं क्रेन है एक नॉर्मल कंडीशन में, कोई हजार्ड कोई रिस्क नहीं। लेकिन यही क्रेन क्या हो जाता है, लिफ्टिंग हजार्ड बन जाता है। कब? जब लिफ्टिंग होती है तब ये लिफ्टिंग हजार्ड हो जाता है। और यही लिफ्टिंग हजार्ड क्या हो जाता है, एक रिस्क बन जाता है। जब इंसान लटकते हुए लोड के नीचे काम करता है, जब ड्राइवर इनकम्प-, इनकम्पिटेंट या अयोग्य हो, इनकैपेबल हो, जब लोड ओवर से ज़्यादा करो तो वही रिस्क हो जाता है। तो अंतर इसमें पहला अंत-, अंतर हम लोग क्या देखेंगे कि रिस्क, हजार्ड की पहचान उसके क्षमता से होती है और रिस्क की पहचान उसके पॉसिबिलिटी से होती है। फर्स्ट पॉइंट। सेकेंड अंतर हम लोग क्या देखेंगे कि नो हजार्ड नो रिस्क। अगर जहां पे हजार्ड ही नहीं होगा तो रिस्क का कोई सवाल ही नहीं है। तो नो हजार्ड नो रिस्क, दूसरा ये पॉइंट। तीसरा अंतर हम क्या देखेंगे कि हजार्ड हंड्रेड परसेंट होता है, हंड्रेड परसेंट होगा तो ही पोटेंशियल होगा, पोटेंशियल के एतबार से कि यहाँ पे क्षमता है इस क्रेन में, जो जो मैंने आपको नुकसान बताया ये क्षमता है, लेकिन रिस्क के, रिस्क के हिसाब से फिफ्टी फिफ्टी कह सकते हैं, फिफ्टी परसेंट हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। लोग यहाँ पे काम करें, ये इनकम्पिटेंट हो या लोड ज़्यादा करो, हो भी सकता हो भी जाए या नहीं भी हो, हो सकता है हंड्रेड परसेंट हो जाए, हो सकता है जीरो परसेंट नहीं होता। इसलिए हमें क्या कह रहे हैं समझने के लिए fifty fifty, hazard hundred percent, risk fifty fifty. तो इसलिए उम्मीद करता हूँ दोस्त ये वीडियो आप लोग को समझ में आएगा, हजार्ड और रिस्क का डेफिनेशन भी समझ में आएगा, इसका डिफरेंशिएट भी समझ में आएगा, इसका अंतर भी समझ में आएगा। इसलिए मैं चाहता हूँ इस वीडियो को आप लाइक भी करें, शेयर भी करें, और कुछ अगर आपका सजेशन है तो आप कमेंट भी कर सकते हैं। ये सेम वीडियो अगर आपको English में भी देखना है फुल डिटेल में तो नीचे डिस्क्रिप्शन से आप देख सकते हैं। Thank you very much.